ये तो आप सभी जानते ही होंगे कि आजकल होम्बले फिल्म्स कितनी चर्चा में हैं और भाव खा रही है और भाव खाएंगे ही क्योंकि इस प्रोडक्शन के अंडर बनाई जा रही सलार चर्चा में है। चैप्टर तीन आने वाली है, एक के बाद एक धमाके होने वाले हैं, तो चर्चा तो होगी ही, पर इस प्रोडक्शन के तहत बनाई जाने फिल्म bagheera भी दस्तक देने को है और इस फिल्म का टीजर लाया जाने वाला है। तो होम्बले फिल्म्स ने एक स्टनिंग पोस्टर के साथ टीजर कब आएगा ये बताया है। कुछ डार्क सेंट्रिक थीम के साथ बनाई गई इस फिल्म का पोस्टर भी इसी तरह का है, जिसके सेंट्रिक में हमें हीरो की इमेज दिखाई देती है और उनके पीछे शेर का मुंह दिखाई देता है। मतलब ये हीरो शेर है, शेर बस हीरो का चेहरा नहीं दिखाई देता है क्योंकि वो पूरा डार्क पोस्टर है। इसी के साथ बताया गया है कि सत्रह दिसंबर दो सौ तेईस को आएगा और सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट मिनट पर ये रिलीज किया जाएगा और इस पोस्टर को कैप्शन दिया गया है the countdown to justice begins. तो बेसिकली इस मॉल में ये दिखाया जाएगा कि ये तो सोसाइटी है, एक जंगल की तरह है, ये भेड़ चाल में चल रही है, पर जस्टिस के लिए खड़ा रहने वाला बस एक ही शेर है। इसमें हमें नजर आएंगे लीड एक्टर के तौर पर श्री मुरली, जिन्हें हम उग्रम फिल्म में भी देख सकते हैं और इस फिल्म की कहानी लिखी थी प्रशांत निल ने भी किया था और इसे डायरेक्ट भी किया था। उग्रम के बाद उन्होंने फिर से कोलैबोरेशन किया है। वैसे bagheera एक्शन इंटरटेनर फिल्म है जिसकी कहानी प्रशांत निल ने ही लिखी है, पर इसे डायरेक्ट किया है डॉ सूरी ने। वैसे ये फिल्म तो अगले साल रिलीज होने वाली है, जिसकी शूटिंग हैदराबाद, कर्नाटक, बेंगलोर, मैसूर कई जगहों पर हुई है। देखते हैं कि अभी कुछ दिनों बाद आने वाली फिल्म का टीजर कैसा होता है। आपको इसके ऊपर क्या कहना है कमेंट में ज़रूर बताएं और भी ऐसी ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।